Good morning to all of you, सभी को गुड मॉर्निंग। बहुत बड़ा अपडेट है कि यूनिवर्सिटी का एग्ज़ाम होगा, इसमें कोई चेंजेस नहीं है। और जो नोटिस कल शाम में सबके मोबाइल पर रोटेट हो रहा है वो नोटिस भी सही है। कुछ बड़ा अपडेट है एग्ज़ाम को लेकर के कि एग्ज़ाम हमको लगता है कि फरवरी के या जनवरी के लास्ट वीक से स्टार्ट हो जाना चाहिए। और एग्ज़ाम का फुल इंफॉर्मेशन यूनिवर्सिटी जो है नोटिस निकाल के देगी, लेकिन सबसे पहला अपडेट ये है कि फॉर्म भरने का डेट आ गया है, उस पर पूरा जानकारी देंगे, तो आप वीडियो को लास्ट तक देखिए। और वैसे सभी लोग जिनका एग्ज़ाम छूट गया, किसी कारण से कोई भी चीज़ छूटा हुआ है, उसको लास्ट मौका डिपार्टमेंट की तरफ से मिल रहा है, क्योंकि कोविड नाइन्टीन को लेकर के जो है सभी लोग अस्त व्यस्त थे, तो डिपार्टमेंट में हेड का कहना है कि नहीं, जिनका छूट गया है उनको एक मौका मिलना ज़रूरी है। ये पेज जो आप देख रहे हैं वैसे सभी लोगों का है जिनका जो है ये छूटा हुआ है और उनको कैसे इसको कवर करना है उसी पर अपडेट है। देख सकते हैं आपकी ये मेरे स्टेटस पे लगा हुआ है कि तिलका मांझी भागलपुर यूनिवर्सिटी, ठीक है, examination notice 121/2021। It is hereby notice all concerned that fees and, uh, forms submission date of master semester 2 2019 and 21 old and new are as follows, जिसमें फॉर्म भरने का डेट दिया गया है सेमेस्टर 2 के 19-21 सत्र के छात्रों के लिए कि 4/1/2022 यानी 4 जनवरी से लेकर 10 जनवरी तक बिना फाइन के है और 11 से लेकर 13 तक फाइन के साथ है। ये कल का ही मैसेज है, कल शाम में 5:30 बजे निकला था और थोड़ा सा आगे पीछे हुआ है आने में, लेकिन कंफर्मेशन के बाद हम इसको सही से एकदम नोटिस लगाए हुए हैं। अब यहाँ से फॉर्म कैसे भराएगा, क्या होगा, क्या करना है, एज यूजुअल वैसे ही होगा जैसे पहले भराया था सेमेस्टर 2 में। लेकिन इस बार आपको क्या करना है कि सेमेस्टर 1 का रिजल्ट और उसका एडमिट कार्ड का जिरोक्स कॉपी साथ में रखना है, फ़ोटो रखना है, 2 फोटो आपको लगेगा, नहीं 3 फोटो लगेगा टोटल। और उसके बाद वही छात्र सेवा केंद्र से फॉर्म मिलेगा, वहाँ से आप या यूनिवर्सिटी के जो गेट है जहाँ से फॉर्म मिलता है, चालान मिलता है, वहाँ पर से 10 रुपये में फॉर्म लेके उसके बाद आपको लाइब्रेरी, स्पोर्ट्स, ठीक है, और अदर एक्टिविटीज़ में जहाँ जहाँ आप भाग लिए होंगे, छात्र सेवा केंद्र, सब जगह जाना पड़ेगा जैसा कि पहले भी गए हैं। फॉर्म भरने का पूरा प्रोसीजर वही है, किसी को कोई समस्या होगा तो वो फॉर्म का सिचुएशन भी हम आपको सही कर देंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा उसमें।
अब यहाँ से अपडेट क्या है कि जिनका एग्जामिनेशन छूट गया है, देखिए असाइनमेंट जो है करीबन 80 से बेरासी लोगों का असाइनमेंट आया हुआ है, यानी कि 80 83 असाइनमेंट हमारे पास सबमिट है। उसको अगर हम थोड़ा सा रीटोटल करेंगे तो 85 तक पहुंचेगा, जिनका छूट छाट गया, जमा है, सबमिट नहीं हुआ है। कुछ लोग इसमें हैं जिनका रोल नंबर यहाँ पे आपको शो कर रहा होगा मोबाइल स्क्रीन पे बहुत देर से कि इसमें कुछ नया क्यों नहीं दिखता है, तो नया नहीं दिखेगा, ठीक है। नया इसीलिए नहीं दिखेगा क्योंकि जो है वही है। इसमें जो रोल नंबर आपको दिख रहा है, सबसे पहले यहाँ से बता देंगे कि यूनिवर्सिटी रोल नंबर 2001 से 2001 कोड है, मतलब 20 2001 2002, यानी कि 2001 यानी 20 01 20 02, ये पूरा रोल नंबर यूनिवर्सिटी का। उसका यही कोड आपके रोल नंबर में भी लगा होगा, एडमिट कार्ड आप पुराना देखिएगा। तो ज़ीरो दो ज़ीरो चार पाँच सात आठ नौ दस ग्यारह तेईस छब्बीस पैंतीस अड़तालीस उनासी सतासी नब्बे इक्यानवे एक सौ दो तीन सात और आठ, इनका असाइनमेंट अभी तक जमा नहीं हुआ है, ठीक है। इन लोगों को बहुत बार रिमाइंड कराने की कोशिश भी की गई है, लेकिन पता नहीं कहाँ है नहीं है। तो प्लीज़ अगर आप ये मैसेज सुन रहे हैं तो आइए डिपार्टमेंट और असाइनमेंट जमा कीजिए। इसके बाद टेस्ट वन है। टेस्ट वन में roll number thirty four Rahul ji हैं और रोल नंबर सेवेंटी टू हमारे अमरनाथ पाठक, अमरनाथ यादव भैया जी, अमरनाथ कुमार यादव जो हैं उनको जो है, और ये राहुल जी का जो है टेस्ट वन छूटा हुआ है। तो आप दोनों भैया आ करके तीन तारीख को, तीन जनवरी को आप आके ये दोनों आप टेस्ट अपना दोनों आदमी दे दीजिए। टेस्ट टू हो गया। टेस्ट टू में यूनिवर्सिटी रोल नंबर पाँच, छः और छब्बीस का टेस्ट टू छूटा हुआ है, ये लोग आके टेस्ट देंगे अपना, ठीक है। पाँच में हमको लगता है अमृता कुमारी I think है, जो बोल के भी गई थी कि भैया मेरा टेस्ट छूटा हुआ है, सो आप देख लीजिएगा। तो रोल नंबर पाँच में एकदम नहीं, अमित कुमार ठाकुर का है, उनका छूटा हुआ है। और रोल नंबर छः अमृता कुमारी हैं, और रोल नंबर छब्बीस जो है वो निर्मल कुमार पासवान है, इनका भी टेस्ट छूटा हुआ है, ठीक है। और इनका टेस्ट वन और टेस्ट टू, टेस्ट टू छूटा हुआ है। इसके बाद असाइनमेंट भी यूनिवर्सिटी रोल नंबर के हिसाब से इनका छूटा हुआ है, तो निर्मल कुमार जी आपका असाइनमेंट भी छूटा हुआ है, आपका टेस्ट भी छूटा हुआ है टू। अब क्विज और सेमिनार वाले नीचे कॉलम में लोग हैं कि क्विज और सेमिनार के लिए जो लोग हैं, जैसे रोल नंबर बारह अमरनाथ जी का, चौदह श्रेया का छूटा हुआ है, पंद्रह जो है इसमें सोनी कुमारी हैं, उनका छूटा हुआ है। रोल नंबर बाईस दीपक कुमार का छूटा हुआ है। रोल नंबर तेईस तेईस रघुनंदन कुमार का छूटा हुआ है। रोल नंबर चौबीस मुन्ना कुमार का छूटा हुआ है। रोल नंबर छब्बीस निर्मल पासवान जी का छूटा हुआ है। रोल नंबर बत्तीस, नाम बता रहा हूँ, रोल नंबर बत्तीस दीपांकर का छूटा हुआ है। उसके बाद रोल नंबर चौंतीस राहुल जी का अगेन छूटा हुआ है क्विज, ये क्विज सेमिनार जिनका छूटा है वो बता रहा हूँ। रोल नंबर छियालीस मंथन जी का भी छूटा हुआ है। और रोल नंबर तिरपन fifty three M D Owais Alam का भी छूटा हुआ है। रोल नंबर उनसठ यानी फिफ्टी नाइन ईशु कुमारी का छूटा हुआ है। Roll number sixty eight Monika Kumari हो गया I think, माफ़ कीजिएगा, Ragini Bharti roll number sixty eight उनका भी ये छूटा हुआ है। Roll number seventy one Manita Kumari का छूटा हुआ है। Roll number seventy three Ankit Ankita Bharti का छूटा हुआ है। Roll number eighty eight S M Faizal, इनका भी क्विज और सेमिनार छूटा हुआ है। Roll number ninety one Hrithik Roshan का छूटा हुआ है। Roll number ninety five, roll number ninety five, roll number ninety five में है सौरभ कुमार, ठीक है। रोल नंबर ट्वेंटी फाइव था जिनका class roll number Saurabh Kumar, और खेसरिया अमरपुर साइड के हैं वो, तो उनका भी छूटा हुआ है। इसके बाद रोल नंबर नाइन्टी सिक्स में शुभम कुमार हैं, उन्हीं के मित्र हैं, उनका छूटा हुआ है क्विज। और एक सौ तीन में चंद्रवंशी कुमार हैं हमारे भीम बाबू, उनका छूटा हुआ है। और एक सौ दो हमको लगता है यहाँ पे लिखने में छूट गया शायद, हम लिख देते हैं रोहित जी का। एक सौ दो रोहित कुमार जी का भी छूटा हुआ है। इसके बाद एक सौ छः रोल नंबर रुपेश कुमार रंजन जी का छूटा है और एक सौ आठ सत्यम कुमार जी का छूटा हुआ है, ठीक है। सत्यम कुमार जी आपसे यही निवेदन है कि आपका असाइनमेंट भी छूटा हुआ है और आपका क्विज सेमिनार भी छूटा है। आप टेस्ट वगैरह दिए थे तो उसमें आप डिपार्टमेंट आके मिलिए, हो सकता है आपको सेमेस्टर टू का फॉर्म भरने का मौका मिले, क्योंकि कोविड नाइन्टीन में सेशन 2019-21 के छात्र में जो फेल हो गए या प्रमोट हो गए उनको मौका मिला था। तो आप फेल हैं तो आप मिलिए एक बार आकर के डिपार्टमेंट, हो सकता है बड़ा बाबू कुछ आपको रास्ता बतावे फॉर्म भरने का। जो फेल हैं और जो प्रमोट हो चुके हैं उनको 2019-21 में मौका दिया गया यूनिवर्सिटी की तरफ से, क्योंकि कोविड नाइन्टीन को देखते हुए थोड़ा सा यूनिवर्सिटी स्टूडेंट के ऊपर रहम किए कि चलो भाई दे देना है। इसके अलावा एक स्टूडेंट हैं, पुराने सेशन की हैं, स्नेहलता कुमारी, उनका भी छूटा हुआ है, ठीक है। उनका रोल नंबर पुराना सेशन है वन नाइन ज़ीरो और टू फाइव फोर करके है, इनका भी क्विज और सेमिनार छूटा हुआ है। अब हम आपको डिटेल वाइज समझा देते हैं कि क्या क्या था। तो सबसे पहले असाइनमेंट में क्या था वो देख लीजिए। इन सभी को, इन सभी लोगों से नम्र निवेदन है कि आप तीन तारीख तक, तीन तारीख को, तीन तारीख तक नहीं, तीन तारीख को जिनका जो जो चीज़ छूटा हुआ है, जैसे टेस्ट छूटा है तो टेस्ट देंगे, क्विज छूटा है तो क्विज देंगे, असाइनमेंट का लास्ट डेट तीन तारीख हो गया। जिनका छूटा हुआ है बस उन्हीं का, इसमें जिसका नहीं है उसका कहीं नहीं है, या तो उसका जमा हो चुका है इसीलिए नहीं है, या फिर क्या है कि आप एग्ज़ाम छोड़ चुके हैं। तो लगभग लोगों का है जो छोड़ भी चुका है उसका भी हम नाम रिपीट किए हैं कि लास्ट टाइम के अगर उनको मन हो तो लास्ट टाइम में आके कर पाएंगे तो ठीक है, नहीं तो बाद में ना डिपार्टमेंट की जिम्मेदारी होगी ना किसी और की। और ये सारा मैसेज जो है ये डिपार्टमेंट हेड यानी रुमा मैम के थ्रू ही हमको फॉरवर्ड करने के लिए कहा गया है। हम ये सब मैसेज अपने मन से नहीं दे रहे हैं, जो भी विभागाध्यक्ष के द्वारा मैसेज दिया जाता है वही फॉरवर्ड होता है। अब असाइनमेंट टॉपिक आप देख लीजिए क्या है। असाइनमेंट टॉपिक में सबसे पहले खाद्य सुरक्षा यानी फूड सिक्योरिटी, सीसी सिक्स का माल्थस का जनसंख्या सिद्धांत, सीसी सेवन में मजदूरी सीमांत उत्पादकता सिद्धांत, सीसी एट में मुद्रास्फीति, ठीक है, सीसी नाइन में इंडेक्स नंबर यानी food security, Malthusian theory of population, marginal productive theory of wages, inflation और इंडेक्स नंबर, ये बनाना था असाइनमेंट में। टेस्ट में कौन कौन सा है, तो टेस्ट के लिए हम आपको बता रहे हैं नीति आयोग सीसी फाइव का टेस्ट वन था, फायर एनिस मॉडल सीसी सिक्स का था, CC seven Bain limit pricing theory था, सीसी एट शुम्पीटर का व्यापार चक्र था, सीसी नाइन स्पीयरमैन रैंक का थ्योरी और उस पर एक सवाल था। टेस्ट टू के लिए औद्योगिक नीति उन्नीस सौ इक्यानवे की व्याख्या, सीसी सिक्स में human development index, CC seven में Pareto optimum theory, CC eight में बमोल नकदी शेष सिद्धांत, सीसी नाइन में probability definition in its addition multiplication theorem. तो इतना सा इन्फॉर्मेशन था, सभी के लिए अपडेट है। जिनका जो रोल नंबर है प्लीज़ कांटेक्ट कीजिए nine seven zero nine six eight six four two zero पर। और जितना जल्दी आप अपडेट होइएगा, मिलिएगा, उतना जल्दी जल्दी हम आपको मदद कर पाएंगे, ठीक है। क्योंकि अभी सबको हमसे मतलब होगा, क्योंकि एग्जाम है ना, और होना भी चाहिए, क्योंकि क्लास हेड हम हैं तो जिम्मेदारी हमको दी गई है, तो मतलब हम ही से होगा ना। तो कोई बात नहीं है, हम तैयार हैं मद-, मदद करने के लिए, लेकिन आप उस हद तक खुद आगे बढ़िए जहां पर लोग आपको मदद कर सकें। अब घर पहुंचा के तो कोई मदद करेगा नहीं, तो आपको इनिशिएट करना होगा, तभी तो हम कर पाएंगे कुछ, या विभाग में जो बैठे लोग हैं वो मदद करेंगे। तो इतना लोगों को बता दिया गया, यूनिवर्सिटी रोल नंबर के अकॉर्डिंग है सारा आपका असाइनमेंट का topic, test one test to हो गया। बच गया क्विज और सेमिनार के बारे में क्या कहना है। तो क्विज और सेमिनार के बारे में हमको यही कहना है कि कोविड नाइन्टीन पर जो बेस्ड यूनियन बजट था दो हज़ार इक्कीस बाईस का, माफ़ कीजिएगा बीस इक्कीस का, वो तैयार करना है। उसी का क्विज में या सेमिनार जो होगा, मतलब जो आपसे वाइवा लिया जाएगा उसी पर है। टॉपिक क्या है उसका, कोविड नाइन्टीन को देखते हुए जो यूनियन बजट बनाया गया था, पेपरलेस बजट, हमारे <clears throat> वित्त मंत्री श्रीमती निर्मला सीतारमन जो भी थी उनके द्वारा, वो यूनियन बजट आप गूगल पर से निकालिए और उसको पढ़िए, उसके बारे में कम से कम दस पॉइंट तैयार कीजिए और डिपार्टमेंट आइए। तीन जनवरी को 2022 को साढ़े दस बजे सभी को डिपार्टमेंट आना। इन सभी रोल नंबर वाले भैया बहन जो भी हैं वो तीन जनवरी को 2022 को साढ़े दस बजे डिपार्टमेंट आएँगे, ठीक है। डिपार्टमेंट पहुंचेंगे अपना यूनिफॉर्म के साथ, यानी डिपार्टमेंटल यूनिफॉर्म जो है वो पहन के आएँगे। क्योंकि आप टेस्ट देने आ रहे हैं, डिपार्टमेंट आ रहे हैं, तो आपको ड्रेस में आना चाहिए, अनुशासन यही कहता है। बाकी लोगों को कोई प्रॉब्लम होगा किसी प्रकार का कोई भी अपडेट पढ़ाई लिखाई से संदर्भ में सिलेबस के अकॉर्डिंग, तो वीडियो इसी तरह आएगा। अब शुरू हो गया और एग्जाम आप मान के चलिए कि दही चूड़ा खाइएगा और एग्जाम का डेट आएगा, ठीक है। चूँकि तेरह तक फॉर्म भरा रहा है, चौदह यूनिवर्सिटी बंद रहेगा, उसी बीच में आपका एग्जामिनेशन डेट आ जाएगा। तो मान के चलिए कि आप फरवरी में आपका एग्जाम होना तय है। अगर इंटर का एग्जाम लेकर के आगे पीछे होता है तो फरवरी सेकेंड वीक से भी हो जाएगा, या हो सकता है कि जनवरी लास्ट वीक से ही हो जाए, क्योंकि सारी तैयारी यूनिवर्सिटी ने कर रखी है, सिर्फ डेट्स निकालेंगे और वो एग्जामिनेशन लेंगे। अब पढ़ना उनको है जिनके ऊपर प्रेशर है। तो आप बैंकिंग का तैयारी कर रहे हैं, आप बीपीएससी कर रहे हैं, आप रेलवे कर रहे हैं, सब तबाह हो जाएगा अभी चार महीना में। तीन महीना तो आपका पूरा बर्बाद होना है, क्योंकि रेलवे तेईस फरवरी से है, उसके बाद बीपीएससी बीच में संजोग है, अच्छा भगवान की कृपा से कैंसिल हो गया, अभी डेट नहीं आया, ठीक है। तो उन सब पर फोकस हटाइए और सेमेस्टर टू में वापस आइए, क्योंकि यहाँ पर जो इस बार लोगों का जो परिस्थिति है, आइडेंटिटी लोगों ने अपनी जो पेश की है कि हमारे पास कुछ नहीं है लेकिन सब लिखे पढ़े घर में है, जानकारी सब है लेकिन शेयर नहीं करते। तो ठीक है, आप नहीं करते हैं, हो सकता है आपकी इसमें कुछ अपनी मानसिकता बनी है कि भाई हम क्यों बताएँ किसी को या नहीं बताएँ, वो आपके ऊपर है। हम जैसे थे वैसे मदद कर रहे हैं और करेंगे। इसी में, इसी चैनल पर बीस क्वेश्चन डालेंगे, जिसमें छः ठो डाले हुए हैं, चौदह ठो डालेंगे इंपॉर्टेंट एग्जाम को लेकर, जो हमको लगता है कि इंपॉर्टेंट है। पिछले बार भी हमने बताया था महादेव की कृपा से एट्टी परसेंट क्वेश्चन फंसा था, इस बार भी फंसेगा, ठीक है। और ये सिर्फ हम अपने आईक्यू से ही निकालते हैं, कोई मदद इसमें नहीं रहता किसी का कि ये आ रहा है तुम पढ़ लेना, ऐसा कुछ नहीं है। जैसे आप हैं क्लास के स्टूडेंट, हम भी पहले स्टूडेंट हैं, बस हमको यही जिम्मेदारी दी गई है कि हम क्लास हेड हैं, बस। धन्यवाद आप ही, आप सभी लोगों का। और चैनल को अच्छा लगा सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मैसेज ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक। Thank you.